जय हिंद दोस्तों, मैं धर्मेंद्र सिंह आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है insect pest of wheat crop. तो insect pest of wheat crop, गेहूं की खेती में कौन से इंसेक्ट लगते हैं या मेजर इंसेक्ट कौन से हैं, ये हम बताएंगे। तो फर्स्ट इंसेक्ट हमारा कौन सा है, वो है टर्माइट, दीमक। ये इंपॉर्टेंट और मेजर इंसेक्ट है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। कैसे पूछा जाता है कि वीट का मेजर इंसेक्ट है तो आप लगाएंगे वहां पर दीमक। इसका साइंटिफिक नेम है ओडेंटोटर्मस ओबेसिस या माइक्रोटर्मस ओबेसिस, ठीक ना। ये देखिए आप, ओडेंटोटर्मस ओबेसिस, माइक्रोटर्मस ओबेसिस। और फैमिली इसकी टर्मिटिडी है, आइसोपिटेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है। किस ऑर्डर से बिलोंग करता है? आइसोपिटेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है ये, और बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाता है। सबसे ज़्यादा का जो लॉसेस वीट में होता है तो इसी से होता है, दीमक से, ठीक। डैमेजिंग स्टेज इसकी कौन सी है? वर्कर। कौन सी है ये? वर्कर, श्रमिक, कार्यकर्ता। ये है इसकी डैमेजिंग स्टेज। इस स्टेज क्या, ये एक सोशल इंसेक्ट है, सामाजिक कीड़ा है। जैसे कि आज के कुछ साल पहले जब प्रजातंत्र ना होके राजतंत्र था, तो राजतंत्र में कैसे रहते थे राजा और रानी? एक किंग होता था, किंग, और एक क्वीन होती थी। राजा होता था, रानी होती थी, और क्या होते थे, कुछ सैनिक होते थे। उसके किले के चारों तरफ कौन लगे होते थे? सैनिक होते थे। सैनिक के बाद और कौन होता था? वर्कर होते थे। काम कौन करेगा राज्य में? वर्कर करेंगे, श्रमिक करेंगे ना। तो यही व्यवहार सेम सेम टू सेम यही व्यवहार कौन करता है? ये दीमक। ये भी ऐसे ही रहते हैं। कैसे रहते हैं ये? इसमें भी एक किंग होता है, एक राजा होता है, एक रानी होती है, ठीक, और सोल्जर होते हैं इसमें, और वर्कर होते हैं। ये चार स्टेप में होते हैं, चार कैटेगरी में इनको डिवाइड किया गया है, इसीलिए इसको सोशल इंसेक्ट कहते हैं। ये सामाजिक व्यवहार करते हैं कीड़ा। रानी का काम क्या होता है इसमें? सिर्फ एग लेइंग करना, अंडे देना। और राजा का काम क्या होता है? राजा का काम सिर्फ फर्टिलाइजेशन या मैटिंग करना होता है। सोल्जर क्या करते हैं? रक्षा करते हैं। और वर्कर, वर्कर सामान ढोते हैं, घर को बनाते हैं, ठीक ना। तो जितने भी देखना कि आपको दीमक अगर जो फसल में लगा है या किसी लकड़ी में लगा है, अगर जो हानि पहुंचा रहा है, तो समझ जाना कि वो वर्कर ही है, ठीक। अब आगे देखिए, ये देखिए, और किस तरह हानि पहुंचाते हैं ये, ये देखिए, worker feed in semi circular fashion of wheat leaf margin, ठीक ना। क्या है, कार्यकर्ता अर्धवृत्ताकार तरीके से गेहूँ की पत्ती के भाग को खाते हैं, ठीक ना, ठीक। Root partially eating severely damage plant can be easily uprooted and look wilted died. जब जहाँ पर इस ये अदग डैमेज कर रहा है वर्कर, दीमक डैमेज कर रहा है, जैसे ये कोई प्लांट है, ठीक, ये प्लांट है, प्लांट में दीमक ने डैमेज किया है, दीमक ने लॉस किया है इसमें, तो इसकी पहचान कैसे लगाएँगे आप? जमीन के नीचे है ये तो दिखाई भी नहीं देता आपको। जब इसका पौधा है वो मुरझा जाता है, सूख जाता है, जब सूख जाएगा तो इजीली पुलेट, आसानी से पकड़ोगे आप उखड़ आएगा, ठीक। ये देखिए आप, सारे गेहूँ के पौधे सूख गए, ठीक, ये इसका डैमेजिंग सिम्टम है। तो आप समझ जाइए कि इसमें ये लगा हुआ है, दीमक हानि पहुँचा रहा है, और बहुत ज्यादा हानि पहुंचाता है, पूरी पूरी फसल सुखा देता है ये। इसके मैनेजमेंट के लिए आप क्या करेंगे? मैनेजमेंट के लिए आप क्लोरोपायरीफॉस केमिकल का यूज करके, या रिजेंट भी डाल सकते हैं आप, इमिडा क्लोरोप्राइड भी डाल सकते हैं, इस सब केमिकल का यूज करके आप इसका मैनेजमेंट कर सकते हैं, और बहुत अच्छा मैनेजमेंट होता है इस केमिकल से। अगला इंसेक्ट है हमारा एफिड, इसको हिंदी में माहू कहते हैं। क्या कहते हैं? माहू। माहू को सब लोगों ने देखा होगा, जितने भी विलेज से बिलोंग करते हैं, जिस वीट को देखा है तो उसने माहू को जरूर देखा होगा। साइंटिफिक नेम है सिटोबियम एवेनी। क्या साइंटिफिक नेम है इसका? सिटोबियम एवेनी, ये ठीक है। और फैमिली क्या है? एफिडिडी फैमिली है इसकी, एफिडिडी फैमिली, हेमीप्टेरा ऑर्डर। अरे हम आपको कई बार बता चुके हैं कि एफिड, बग्स, ये सब किससे बिलोंग करते हैं? हेमीप्टेरा ऑर्डर से। और damaging stage nymph and adult, अगर जो हेमीप्टेरा ऑर्डर है तो निम्फ और एडल्ट ही होगा इसकी डैमेजिंग स्टेज। ये वयस्क और निम्फ दोनों मिलकर डैमेज करते हैं, ठीक। Damaging symptom, nymph and adult suck sap and causes yellowing. ये, ये देखिए आप, ये है आपका माहू। तो माहू देखिए, ये ढेर सारे हैं ना, बहुत सारे माहू लगे हुए हैं। अब ये पत्ती का रस चूस लेते हैं। जब पत्ती का रस चूस लेंगे तो पत्ती क्या हो जाएगी, येलो, पीली दिखाई देने लगती है। ठीक, ये है इसका डैमेजिंग सिम्टम। अब अगला क्या है, pink stem borer, Sesamia inferens, इसका साइंटिफिक नेम है। साइंटिफिक नेम ये थोड़ा टफ होते हैं तो इसको आप लिखते चलिए, सिसामिया इन्फरेंस। ठीक, अब स्टेम बोरर है, हम पहले भी बता चुके हैं, अगर जो बोरर है, मोथ है, बटरफ्लाई है, ये सब कौन से ऑर्डर से बिलोंग करती हैं, किस ऑर्डर से बिलोंग करती हैं, तो आप बता दीजिए लेपिडोप्टेरा। इस बोरर है तो वो लेपिडोप्टेरा से, नॉक्टाइडी फैमिली, कौन सी फैमिली है इसकी, नॉक्टाइडी फैमिली है। और ये बहुत ही डैमेजिंग स्टेज क्या है इसकी, कैटरपिलर। कौन सी स्टेज है इसकी, कैटरपिलर है, सूंड़ी इसकी, ये देखिए सूंड़ी। Damaging system symptom, damaging symptom क्या है इसका, डेड हार्ट। ये आपको दिख रहा होगा वीट में सेंट्रल सूट डेड हार्ट, ये आपका वीट है, ठीक ना, ये वीट है आपका। जहां से क्राउन रीजन पर जाकर इसका इस जगह पर, इस जगह पर ये काट देता है, जहां से इसकी बाली निकलती है क्राउन रीजन से, उस जगह पर ये काट देता है। तो जब काट देगा तो बाली सूख जाएगी, जब सूख जाएगी तो उसको क्या बोलेंगे, डेड हार्ट। ठीक, मैनेजमेंट कैसे करेंगे आप, granular application of cartap hydrochloride, दानेदार कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड का प्रयोग करके आप इसका मैनेजमेंट रोकथाम कर सकते हैं। ठीक, अगला इंसेक्ट कौन सा है, आर्मी वर्म, माइथमिया सेपरेटा। क्या है, माइथ, माइथमीना सेपरेटा, ये है इसका साइंटिफिक। और बहुत, ये देखिए अगर जो आप इस इंसेक्ट को देखेंगे, ये देखिए नोक्टाइडी फैमिली है, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर है, ठीक। और डैमेजिंग स्टेज क्या होगी जब लेपिडोप्टेरा ऑर्डर है? कैटरपिलर। कौन सा है? Caterpillar. Damaging symptom, damaging symptom क्या है? They are survival during summer on the subsequent crop like rice and also continue to exist in rice. ये देखिए, ये राइस की क्रॉप के बाद में जब वीट की क्रॉप बोई जाती है ना, उसके बाद में ये आ जाता है। और इसका जो कैटरपिलर है वो राइस के जो स्टेबल ठूठे होते हैं, ठीक ना, जो बचे हुए राइस के ठूठे होते हैं, उन ठूठे में घुसा रहता है, ये स्टेबल के अंदर रहता है और ज-, जिंदा रहता है। फिर इसके बाद में इसके एग जिंदा रहते, पीपा जिंदा रहता है। इसके बाद जब आप वीट की क्रॉप जब सोइंग करेंगे, सोइंग करने के बाद ये क्या करेगा, फिर से गेहूं की क्रॉप में हानि पहुंचाएगा, ठीक। और ये कैसे हानि पहुंचाता है? ये दिन में नहीं हानि पहुंचाता है, ये रात को हानि पहुंचाता है। दिन के टाइम पे तो ये सोता है, दिन में सोएगा और रात में हानि पहुंचाएगा। ग्रीन प्लांट बग, तो आप जैसे ही देखेंगे कि ग्रीन प्लांट बग है तो बग देखते ही आप बता देंगे कि हम ऑर्डर कौन सा है इसका, हेमीप्टेरा ऑर्डर है ना, बग है, एफिड है, तो तुरंत मारिए आप हेमीप्टेरा ऑर्डर। फैमिली कौन सी इसकी? पेंटाटोमिडिडी फैमिली, ठीक ना, पेंटाटोमिडी फैमिली है इसकी। और, और देखते ही जैसे आप देख लीजिए कि हेमीप्टेरा ऑर्डर है और बग है, तो डैमेजिंग स्टेज क्या होगी इसकी? निम्फ एंड एडल्ट, ठीक ना, निम्फ और वयस्क, ये दोनों डैमेज करते हैं इसके। साइंटिफिक नेम निजारा वैरिदुला, क्या है इसका साइंटिफिक नेम? निजारा वैरिदुला। तो डैमेजिंग सिम्टम क्या है आप देखिए, आप डैमेजिंग सिम्टम में देखिए कि ये क्या करता है, सख्त शेप कर ले करता है और चैफीनेस, ग्रेन इसका कैसा हो जाता है, चैफीनेस, भुरभुरापन, खालीपन, मतलब दाने तो होगा लेकिन एकदम मरा हुआ, कमजोर, ऐसा एकदम छोटा दाना, ऐसे ऐसे करोगे तो खत्म हो जाएगा, उसके टुकड़े हो जाएंगे, चैफीनेस रही था इसमें, ठीक है। ये देखिए आप, अगला ब्राउन वीट माइट। तो माइट हमने पहले ही आपको बताया था, क्या बताया था कि ये इंसेक्ट नहीं है। क्या नहीं है? इंसेक्ट नहीं है ये, ये नॉन INSECT PEST है। ये देखिए, ये बहुत छोटी होती है, बहुत स्मॉल, स्मॉल साइज होता है इसका। जब ये बहुत सारी एक जगह पर लग जाती हैं ऐसे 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 ऐसे, तब ये जाके कहीं पता चलता है कि हाँ यहाँ पर माइट लगी है, थोड़ा ब्रॉन्जिंग कलर हो जाता है लीफ का, तो इससे ये पहचान लगा लेते हैं कि इसमें माइट लगी। लोअर सरफेस पर ज़्यादा जनरली कहाँ पर लगती है? लीफ के लोअर सरफेस पर लगती है ना, ये इस जगह पर, ये लीफ है, यहाँ पर लगेगी। क्या है साइंटिफिक नेम इसका? पेट्रोबिया लैटिन्स। क्या ना साइंटिफिक नेम है इसका? पेट्रोबिया लैटिन्स। और ये डैमेज करती है, डैमेजिंग सिम्टम बता चुके हैं कि ये लोअर सरफेस पर डैमेज करती है। कहाँ करती है? इस जगह लोअर सरफेस पर डैमेज करती है। लीफ के ब्राउनिंग कलर दिखाई देने लगता है पत्ती का। और ये इंसेक्ट नहीं है, नॉन INSECT PEST है। ये किस क्लास से बिलोंग करती है? फाइलम आर्थ्रोपोडा के अरैक्निडा क्लास से बिलोंग करती है, ठीक ना, टिक्स और माइट दोनों, ठीक है। तो ये आज आप हमारी व्हीट क्रॉप खत्म हो गई, इसके सारे इंसेक्ट हो गए। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you.